चलिए अब कार लवर्स के लिए कुछ खबरें आपको दिखाते हैं। Luxury car maker Volvo Bharat में अपनी नई premium S U V X C sixty launch कर चुकी है और ये देखने में Volvo के ही एक्स सी नाइंटी जैसी ही है। इसमें टू पॉइंट ओ लीटर का डी फाइव डीजल इंजन लगा हुआ है जो कि दो सौ पैंतीस बी एच पी की ताकत देता है। इसमें ऑल व्हील ड्राइव और आठ स्पीड ऑटोमेटिक gearbox दिया गया है। Volvo एक्स सी नाइंटी की ex-showroom कीमत पचपन लाख नब्बे हजार रुपए है। गाड़ी के अंदर बेहतरीन फिनिश वाला लेदर इंटीरियर दिया गया है। पीछे बैठने वाले लोगों को भी एसी कंट्रोल करने के लिए टच कंट्रोल दिए गए हैं। आपको बताएं, Volvo दो हज़ार उन्नीस से सिर्फ इलेक्ट्रिक कारें बाजार में उतारने की घोषणा कर चुकी है, यानी भारत में भी अगले दो साल में Volvo की इलेक्ट्रिक कारें नजर आएंगी।
Volvo, जी हाँ, वो कंपनी जो कि धीरे धीरे इंडियन मार्केट में, खासकर जो लग्जरी सेगमेंट जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसमें धीरे धीरे अपनी पहचान जो है वो लगातार बढ़ाते जा रहा है। और इसकी सबसे बड़ी वजह है Volvo के वो कुछ आखिरी प्रोडक्ट्स जिसने मार्केट को शेकअप करके रख दिया अपने खासकर डिज़ाइन को लेकर। और इंटरनेशनली भी अगर हम कहें, Volvo के लिए जो मार्केट है वो बेहतर होता हुआ नजर आ रहा है। चाइना जो कि सबसे बड़ा मार्केट है, उसके बाद शायद India सबसे ज़्यादा पनपता हुआ मार्केट लग रहा है। और यही वजह है कि जो ग्लोबल कस्टमर्स के लिए जो गाड़ी आती है वो गाड़ी छः या सात महीनों में ही इंडियन मार्केट में भी आ जाती है। तो इंडियन मार्केट के लिए पूरी तैयारी जो Volvo लग रही है सिर्फ एक वेरिएंट में है जो कि लॉन्च होने वाली है, लेकिन आप देख सकते हैं कि देखने में बेहद खूबसूरत है। जो छाप Volvo की एक्स सी नाइंटी या एस नाइंटी ने छोड़ी है, वही छाप आपको इस एक्स सी सिक्सटी में भी देखने को मिलेगी। वही Thor L E D lights, same grille और एक अच्छा खासा फुल एसयूवी स्टांस है जो कि आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है।
डिजाइन के लिहाज से कुछ एलिमेंट्स इसे बिग ब्रदर एक्स सी नाइंटी से अलग करते हैं, जैसे कि हाइट, जो कि एक्स सी नाइंटी से करीब दस सेंटीमीटर कम है।
आपने बाहर से डिजाइन देखा, एक बात आपने गौर करी होगी कि बहुत कुछ जो है वो आपको Volvo की फैमिली उससे दिखता है और एक्स सी नाइंटी की काफी छाप है जो कि आपको एक्सटीरियर में दिखी। इंटीरियर में भी वही हाल आपको मिलेगा। काफी सारी चीजें हैं जो कि एक्स सी नाइंटी से ही उठाई गई हैं। दो लीटर का इसमें डीजल इंजन इस्तेमाल किया गया है, दो सौ पैंतीस बी एच पी की पावर है जो कि जनरेट करती है। डीजल इंजन है जो कि Volvo वैसे भी अपनी बाकी गाड़ियों में इस्तेमाल करता है, वही इंजन इसमें इस्तेमाल किया गया है। डी फाइव लेकिन ट्यून्ड है ये दो सौ पैंतीस हॉर्स पावर जनरेट करने के लिए, अच्छी खासी पावर है इसमें मौजूद है। It's a car that will appeal to both, to the driver as well as for the people who like to have their car chauffeur driven. Back seat पर इस गाड़ी का अपना ही मजा है।
डी एन ए ऑटो शो के ग्यारहवें एडिशन में मुंबई में जमकर भीड़ जुटी। कारों और बाइक्स के शौकीन बड़ी संख्या में मुंबई के गोरेगांव के एग्जीबिशन सेंटर पहुंचे। देसी से लेकर विदेशी गाड़ियों को शोकेस यहां पर किया गया। नई से लेकर विंटेज कारें तक एग्जीबिशन में पहुंची।
D N A auto show के ग्यारहवें एडिशन में मुंबई में इस साल भी ढेरों ब्रांड शामिल हुए। आठ और नौ दिसंबर को बड़ी संख्या में कार और बाइक्स के शौकीन डीएनए ऑटो शो में जुटे। कारों के देसी और विदेशी ब्रांड्स ने शो में हिस्सा लिया। कारों के साथ टू व्हीलर ब्रांड्स भी शो में शामिल हुए। Hyundai, Volkswagen, Honda, Skoda, Tata Motors और इसुजु जैसे ब्रांड्स ने ग्राहकों को खींचने की कोशिश की, जबकि टू व्हीलर्स में कावासाकी, टी वी एस और यूएम बाइक्स ने शिरकत की। कंपनियों ने ग्राहकों के लिए प्रोडक्ट्स पर डिस्काउंट स्कीम भी रखी। ग्रीन फ्यूल कंपनियों ने भी डीएनए ऑटो शो में हिस्सा लिया और ग्राहकों को इसके फायदे बताए।
हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ डीजल, मतलब एक डीजल में क्वालिटी पैरामीटर होता है जिसको सी टेन नंबर से गिना जाता है। जैसा पेट्रोल में आप ऑक्टेन से देते हो, सी डीजल में आप सी टेन से देखते हो। तो मेरा C ten at least twenty five to thirty percent than premium diesel से मेरा ज़्यादा सी टेन नंबर होता है।
कार एक्सेसरीज बनाने वाली कंपनियों ने भी डीएनए ऑटो शो में प्रोडक्ट दिखाए। सेफ्टी डिवाइसेस से लेकर कार ट्रैकिंग सिस्टम बनाने वाली कंपनियों ने प्रोडक्ट लोगों के सामने रखे। डीएनए ऑटो शो में विंटेज कारों की भी झलक देखने को मिली। डीएनए ऑटो शो का एक बड़ा attraction engineering college V J T I के छात्रों की कॉन्सेप्ट व्हीकल जेनॉन फाइव पॉइंट ज़ीरो भी रही। Xenon five point zero single seater all terrain vehicle है। इसे पूरी तरह वी जे टी आई के छात्रों ने मिलकर बनाया है।
स्पेशलिटी है ये कि ये ऑल टेरेन व्हीकल है। It can go go on any terrain if you want to and transfers to different tracks. So that's the main, I mean, the U S P of this car.
ग्राहकों को पसंद की गाड़ियों को करीब से देखने और उसकी खासियतों को समझने का मौका मिला तो प्री बुकिंग की सुविधा और डिस्काउंट का फायदा भी मिला।
Under one roof you get to see all the models. बहुत अच्छा चॉइस मिलेगा ग्राहकों के लिए, for for customers who want to purchase, and for the kids also it's a fun outing.
All the way New Bombay से आया हूँ, specially to watch this auto show and very happy to see, very pleasant है यहाँ पे to see all the cars and bikes.
D N A auto show ग्राहकों के लिए कुल मिलाकर अच्छा एक्सपीरियंस रहा। नेहा सिंह के साथ राहुल कुमार, जी मीडिया, मुंबई।